गौालियर में मिलावट खोरू पर होली के पहले कारवाई देखने को मिली है चाप इमारी के दौरान बारह क्विंटल मावा और तीन क्विंटल पनीर जब्त किया गया है फुलिस प्रशासन और खाद्डिवभाग ने सैयुक तुरूप से यह कारवाई की है होली के ते वहारू के मद्दे नजर एक बार फिर मिलावट खोर सकरे हो गए है एक ऐसा स्वाद जो रहे हमेशा याद जासी की नमबर वन फ्रेंचाइजी इधर हाई कूट की सकती काविश जिला प्रशासन पर असर देखने को मिल रहा है इसी को देखते हुए जिला प्रशासन की राजस्व और खाद एवम औशधी प्रशासन विभाग ने गुपतेशवर पहाडी के पीछे इस्थित बरा गाउं में गुदाम में छापा मार कारवाई की इस दोरान बारह क्विंटल मावा और तीन क्विंटल पनीर बरामत किया गया है कुछ माल छोटी लोडर गाडियों में रखा हुआ था प्रशासन के टीम ने मिलावट के आशंका में सभी खाद्य प्रदार्थों के सैंपल कलेक्ट किये है SDM अतुल सिंग के मताबिक भिंड और मुरैना से बड़ी संख्या में छोटी कारुबारी पनीर मावा और अन्य दूद से बने उतपादों को लेकर आते हैं यहां से देश के दूसरे महानगरों में इन खाद्य प्रदार्थों को भीजा जाता है गौर तलब है कि हाई कोर्ट में भी मिलावटी खाद्य प्रदार्थों को लेकर एक जन ही त्याची का लंबित है जिस पर लगतार सुनवाई चल रही है कोर्ट ने भी इस मामले में सकती दिखाते हुए मिलावट खोरों को सलाकों के पीछे भीजने की बात कही है फिलाल यह पता नहीं चल पाया है कि इस कारुबार को करने वाले कौन लोग है बिंड और मुरैना के कारुबारियों की भी पड़ताल की जा रही है बिंड बिंड रही है बिंड बिंड रही है एक ऐसा स्वाद जो रहे हमेशा याद जासी की नंबर वन फ्रेंचाइची बिंड उन्क्राइची ट्सक्राइची प्रेंची एक यादेची जासी जास अव्ड़ता बिंड रही है